तो योग है जीव का ब्रह्म के साथ, योग है आत्मा का परमात्मा के साथ। सदगुरुदेव ने कहा, योग कहत हैं जोड़ को, योग कहत हैं संधि, योग रहस्य उपाय में जीव ब्रह्म की संधि। परम पुरुष और आत्मा संधि निरंतर योग, जड़ माया व्यापे नहीं कभी न होय वियोग। योग योग सब कोई कहा, योग न जाना कोई। अर्धधार ऊरध चले, योग कहावे सोय। योग की व्याख्या स्वर्वेद के अंदर जो सदगुरुदेव ने किया है बंधुओं, ऐसी व्याख्या आध्यात्मिक जगत में कोई नहीं किया। सदगुरुदेव ने कहा कि योग के भी कई आधार हैं, योग के भी कई प्रकार हैं, योग के भी कई धरातल हैं, योग की भी कई भूमियां हैं। शरीर का योग है, प्राण का योग है, मन का योग है और आत्मा का भी योग है। आत्मा से परे एक और योग है जिस योग का नाम अक्षर योग है। तन का आसन है, मन का आसन है, आसन है जीव का, आत्मा का, और एक और आसन है जो तन से, मन से, जीव से भी परे है, वही आसन है अक्षर का आसन। तन आसन हट योगी माने, मन आसन कोई बिरला जाने, आत्म आसन अद्भुत केला। है रहस्य अंतरगम मेला। अक्षर आसन शब्द स्नेही, शब्द अखंड खंड देही। हम तन का आसन करते हैं, मन का भी आसन हम करते रहते हैं। हमारे यहाँ तो तन का भी आसन है, मन का भी आसन है, इतना ही नहीं आत्मा का भी आसन है। और आत्मा से परे एक अक्षर की शक्ति है, परमाणु का योग वियोग है, ईश्वर की शक्ति है, उसका भी आसन है। आसन के कई प्रकार हैं, आसन की कई भूमियां हैं। आत्मा का आसन क्या है, अक्षर का आसन क्या है, इसका अनुभव होता है स्वरवेद के पारायण से, vihangam yoga की साधना से, सदगुरु की कृपा से। अक्षर परम अक्षर विज्ञाना, बिन सदगुरु कोई नहीं पहचाना। रंकार है खेचरी मुद्रा, दसवां द्वार ठिकाना। ब्रह्मा विष्णु महेश्वर देवा, ररंकार पहचाना। चाचरी भूचरी अगोचरी उन्मुनि खेचरी, पांचों की गमना है। अधर तान तानी, रेचक पूरक कुंभक के ढंग नाही। अरे पढ़े गुनय पढ़े गुनय वाद करे, कबहु नहीं मानिए। श्वासा का जाप करे, झूठ सो बखानिए। अक्षर पार अक्षर पार, निय अक्षर भरपूर, कहें कबीर सो सत्य कर मानिए।
तो अपना जो ज्ञान है बंधुओं, उसका आधार प्रकृति नहीं है, उसका आधार देह संघात नहीं है, उसका आधार इंद्रियां नहीं है, अंतःकरण नहीं है, पंचकोश नहीं है, पंच शब्द नहीं है, दस अनहद नहीं है। वह तो इन सबसे परे है। वह तो श्वेत भूमि है, वह तो सहज सिंहासन है। अष्ट चक्र सब शून्य पर, धर अधरा के पार, कहां सदा फल घर किया, भूल पड़ा संसार। गोस्वामी रामायण के अंदर क्या कहते हैं कि गुरु का प्रकाश निकल रहा है। प्रकाश का माध्यम क्या है? प्रकाश का स्रोत क्या है? प्रकाश का आधार क्या है? प्रकाश कहां से निकलता है? श्री गुरु पद कमणि गण ज्योति, सुमिरत दिव्य दृष्टि होती। इस चौपाई को सदगुरुदेव भगवान प्रथम आचार्य श्री अपने प्रवचन में प्रायः कहा करते थे। गोस्वामी जी, तुलसीदास जी एक पहुंचे हुए फकीर थे। फकीर की बात को समझने के लिए हमें आपको फकीर होना पड़ेगा। सदगुरुदेव ने कहा कि गुरु की जो शक्ति है उसका स्रोत तीन तरह से है। गुरु की शक्ति निकलती है चक्षु के द्वारा, गुरु की शक्ति निकलती है वाणी के द्वारा, और गुरु की शक्ति निकलती है नखों के द्वारा।
कल एक सज्जन आए और कहने लगे, एक विशेष पुरुष आए हुए हैं आपके बीच। तो हमने कहा ठीक है, मिलाओ। फिर अलग से कहने लगे कि आप इनको खींच लीजिए, आप इनको आकर्षित कर लीजिए। खींचने की प्रक्रिया है, आकर्षित करने का विधान है, लेकिन उसमें लग जाता है। चुंबक खींचता है, लेकिन उसकी भी एक परिधि है, उसकी सीमा है। अगर उस चुंबक शक्ति से आप बाहर हो तो चुंबक भी आपको खींच नहीं पाएगा। तो खींचने का भी, आकर्षित करने का विधान है, और विधान ही नहीं है, उसकी भूमि भी है कि चुंबक कहाँ काम करेगा। काम करेगा सुन शिखर में, हिमालय की कंदरा में, प्रयागराज की गुफा में, या वृत्तिकूट आश्रम की गुफा में। चुंबक सम आकर्ष है, खींचे विरही जीव। विरही जो जीव है, विरही जो आत्मा है, वही जो है ज्ञान का अधिकारी है। सदगुरु में आकर्षण भारी, शुद्धम मोक्ष खींचे नर नारी। दसम द्वार बर गुप्त है, मधुमत भेद विलास, बिन सदगुरु गमना मिले, अनुभव अधर प्रकाश।
तो बंधुओं, प्रकाश का जो पुंज है उसका आधार जड़ नहीं है, उसका आधार तो चेतन है, जिसके विषय में हमारे सदगुरुदेव ने कहा, चेतन गुण, चेतन क्रिया, चेतन सब व्यवहार, चेतन परमानंद है, चेतन शब्द आधार। vihangam yoga के अंदर जड़ भक्ति नहीं है। vihangam yoga अन्य परंपरा नहीं फैलाता। vihangam yoga स्वरवेद अंधभक्ति का प्रचार नहीं करता। यह जो पद्धति है बंधुओं, वैज्ञानिक है। आप साधना करते हो, आपको अनुभूति होती है। अनुभूति तो यहां तक हो जाती है कि कहां शरीर का मंडल है, कहां प्राण का मंडल है, कहां बुद्धि का मंडल है, कहां मन का मंडल है और कहां अपना मंडल है, कहां आत्मा का मंडल है। यह बात गले उतरती है कि मन बुद्धि को बांधो, मन प्राण को रोको और मन प्राण को रोक करके अमन हो जाओ और इसके बाद vihangam yoga की साधना करो। गले नहीं उतरती, लेकिन स्वर्वेद का दर्शन, ब्रह्म विद्या की फिलासफी क्या कहती है कि मन को, प्राण को उसकी भूमि में कैद करो और अमन हो जाओ। मन को, प्राण को उसकी भूमि में कैद करो, अमन हो जाओ और अपने आत्मिक आधार से भक्ति करो। मन और प्राण बांध गुण भेदा, ऐसा ज्ञान आज भूमंडल में कहाँ है? कौन कहा?